चलिए इस वीडियो में मैंने Trigonometric Function जो चैप्टर है ना इलेवेंथ स्टैंडर्ड का, उसकी सेकंड एक्सरसाइज कवर करी है। सर बुक कौन सी है? बुक यहाँ पे है भैया NCERT। सर करने क्या वाले वीडियो में सबसे पहले मैं Trigonometric Function है ना उनके बारे में बात करूंगा, फिर मैं बात करूंगा भाई क्वाड्रेंट साइन स्कीम क्या चीज़ है, कौन से क्वाड्रेंट में कौन से ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन पॉजिटिव नेगेटिव होते हैं, फिर ट्रिग्नोमेट्री टेबल की बात करेंगे और फिर बात करेंगे पाई माइनस थीटा रिलेशन, यानी कि एक इसके साथ और भी बात करूंगा pi by two minus theta relation. और इस वीडियो के एंड में मैंने एक्सरसाइज के एक सॉल्यूशन प्रोवाइड करें। तो पहले तो मैं एक्सप्लेनेशन कवर कर रहा हूं और लास्ट में मैंने जितने क्वेश्चन है उनके सॉल्यूशन प्रोवाइड किए। चलिए आपको सबसे पहले Trigonometric Function की बात कर रहा हूं। देखिए आपको याद नहीं Trigonometric Function चैप्टर का नाम हो गया, और अगर बात करें टेंथ क्लास में तो वहां पे नाम था ट्रिग्नोमेट्री रेशियो, करेक्ट। तो पहली बात तो मैं रिकैप करा देता हूं, ये जो चीज मैं पढ़ा रहा हूं ये तो ऑलरेडी आपने टेंथ में करी हुई है, तो थोड़ा सा रिकैप ले लेता हूं भाई ट्रिग्नोमेट्री है क्या चीज, कहानी क्या है इस ट्रिग्नोमेट्री में। देखिए ट्रिग्नोमेट्री में एक चीज कंफर्म है कि भाई एक ट्रायंगल की बात करते हैं और वो राइट एंगल ट्रायंगल है, और कोई भी ट्रायंगल हो अब तो हम राइट एंगल बना ही लेते हैं उसमें परपेंडिकुलर ड्रॉ करके। तो राइट एंगल ट्रायंगल में सामने 90 डिग्री को हाइपोटेन्यूज कहते थे और इसको बेस कहते हैं, इसको परपेंडिकुलर। अब एक चीज देखना अगर आपको समझ में आती है तो <clears throat> ये मैंने एंगल ले लिया थीटा, राइट। अब ये जो एंगल है ना, ये एंगल को चेंज करने से, यानी कि देखिए मैं लाइन बोल रहा हूं, एक एंगल को चेंज करने से, अगर इस एंगल को मान लीजिए ये थोड़ी देर के लिए 60 डिग्री था पहले और मैं इसको अगर 30 डिग्री कर देता हूं तो आप देखना कितनी साइड पे फर्क पड़ता है। 30 डिग्री एंगल मैंने कर दिया तो दो साइडों पे फर्क पड़ा, एक ये वाली साइड और एक खुद हाइपोटेन्यूज पे। तो यानी कि एंगल और साइड का भैया रिलेशन तो है, और वो रिलेशन क्या होता है, उसी रिलेशन को पढ़ने के लिए ये चैप्टर बनाया गया, यानी कि what is the relation between angle और साइड। अब बात होती है सर टोटल साइड तो हम देखो जाए तो तीन साइड है, तीन साइड के अगर रेशियो बनाते हैं ना तो सिक्स रेशियो बनते हैं। सर कौन से रेशियो बनते हैं सिक्स? देखिए मैं आपको बताता हूं, ये क्वेश्चन का मैं आंसर देना चाहता हूं। ये ट्रिग्नोमेट्री के सिक्स रेशियो हैं, ये आपने पढ़ा होगा। और इन दोनों, इन सिक्स में रेशियो में से सबसे पहले ये दो मेन है, यानी कि इनको बेसिक ट्रिग्नोमेट्री रेशियो कहते हैं। और ये जो बच गए ना बाकी टेन वाला, कोसेक वाला, सेक वाला, कोट वाला, इसको कहते हैं डिराइव्ड वन। ये तो भैया डिराइव करे गए हैं, ये तो डिराइव्ड रेशियो हैं। तो क्वेश्चन अराइज होता है सर सिक्स ही क्यों होते हैं? भैया सिक्स इसलिए होते हैं, तीन साइड हैं, इन तीनों साइड के आप रेशियो बना लो, दो दो साइड एक बार में, तो टोटल सिक्स ही बनते हैं। तो होप सो आपके अब रिलेट आप बात करेंगे ये फंक्शन जो है थोड़ा सा रेशियो तो चलो टेंथ में था, अब थोड़ा एडवांस वर्जन ले लेते हैं इसका।
अब पहली चीज मैं क्या बताने वाला हूं कि भाई साइन जो था ना वो था परपेंडिकुलर अपना हाइपोटेन्यूज। तो आपने ये भी पढ़ा होगा एक याद करने का तरीका, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, हर किसी का अलग अलग तरीका है। तो ये एक तरीका आपने टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ा था। इसमें जो P अपॉन H है ये पहले वाला, ये आपका परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज है यानी कि साइन है। फिर बीच वाला कोस है और ये जो P upon B है ये वाला है टेन का। तो ये चीज आपने पढ़ी हुई है। अब बात करते हैं कि ठीक है सर ये हमें समझ में आ गई है, इस एंगल को ए ले रखा है ना, तो एंगल को ए समझाने के लिए मैं यहाँ पे एंगल ए ले लेता हूँ, कंफ्यूजन ना हो जाए, यानी कि ये डायग्राम भी इसके साथ मैच खाए तो बढ़िया। ये ए ले लेते हैं, ये बी है तो ये सी है, तो यहाँ ए है, राइट। खैर अब बात करते हैं कि ये मैंने आपको याद करने का तरीका, इसके अलावा आपको क्या पता होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि भाई ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटीज पढ़ी थी हमने, ये आइडेंटिटीज हमने टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ी थी जिनका इलेवेंथ में मैं यूज करने वाला हूँ। Sine square A plus cos square A one के बराबर होता है, second square minus tan square, इनको आइडेंटिटीज का यूज होगा और इन रेशियो का भी यूज होगा। इनके अलावा जो आपको पता होना चाहिए, ये पता होना चाहिए कि भाई जो टेन थीटा था ना वो एक्चुअल में देखा जाए तो sine theta upon cos theta था। और अगर कोट की बात करूं, कोट थीटा इसका रिवर्स हो जाएगा, यानी कि वो हो जाएगा कोस थीटा अपॉन में साइन थीटा। तो इतनी इंफॉर्मेशन मैं आपको एज ए टेंथ स्टैंडर्ड से मान के चल रहा हूं को आपको आती होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट जो नंबर पे जो है ना नई चीज आ गई, नई तो नहीं, ये हमने थोड़ा बहुत टेंथ में करा था कि भाई क्वाड्रेंट साइन स्कीम क्या होता है। देखिए ये जो लाइन है ना एक्स एक्सिस, इसको मैं इसको एक्स एक्सिस अगर कंसिडर कर रहा हूं और ये वाई अगर वाई कंसिडर करता हूं तो ये चार क्वाड्रेंट बनते हैं। ये होता है first quadrant. First quadrant zero से और 90 डिग्री के बीच में होता है। अब 90 तो धीरे धीरे आप भूल ही जाओ, रेडियन में बात करना शुरू कर दो, पाई बाई टू हो गया। ये अगर 180 था तो 180 को धीरे धीरे आपको मैं यूज करूंगा, पाई, ये पाई रेडियन के बराबर हो गया। तो 90 और 180 के बीच में सेकंड क्वाड्रेंट है। अब पाई और ये जो 180 और 270 के बीच में है ना, ये थर्ड क्वाड्रेंट है, राइट। 270 को मैं लिख सकता हूं थ्री पाई बाई टू, और ये थ्री पाई बाई टू, और अगर ये, अगर देखिए लाइन सेम लाइन है जीरो की और टू पाई की, ये जो है ये फोर्थ क्वाड्रेंट है। तो टोटल चार क्वाड्रेंट बने। पहला क्वाड्रेंट है ना, देखिए आपको मैं बताता हूं, याद दिलाता हूं। फर्स्ट क्वाड्रेंट में अगर आपको ध्यान हो सारे के सारे पॉजिटिव होते हैं, all are positive, all trigonometry ratio. लेकिन साइन और कोस यानी कि सेकंड में साइन का और इसका रेसिप्रोकल यानी कि कोसेक, इन दोनों का ही पॉजिटिव होता है, बाकी सारे नेगेटिव, उनकी वैल्यू नेगेटिव होती है।
कौन सा सर सेकंड क्वाड्रेंट का मीनिंग क्या है, यानी कि एंगल अगर सेकंड क्वाड्रेंट का हो, जैसे मान लो 120 डिग्री आ जाए तो यहाँ पे सेकंड क्वाड्रेंट का एंगल है, अगर यहाँ पे 70 डिग्री आता है तो फर्स्ट क्वाड्रेंट का वैल्यू। और थर्ड क्वाड्रेंट में आपने ध्यान दिया टेन और कोट, यानी कि दो ही ट्रिग्नोमेट्री रेशियो है वो पॉजिटिव वैल्यू देते हैं, टेन और कोट। और इसका एंगल, एंगल एक्स का मतलब भाई 180 से बड़ा हो 270 से छोटा हो, तो मान लीजिए 200 ही ले लेता हूं, तो एक्स 200 मतलब टेन 200 आप लोगे तो पॉजिटिव आएंगे, इन दोनों केस में पॉजिटिव है, बाकी में नेगेटिव। और फोर्थ क्वाड्रेंट में कोस और इसका रेसिप्रोकल सीकेंट, इन दोनों को छोड़ दें, बाकी नेगेटिव होंगे और ये पॉजिटिव। अच्छा बात ये आ जाती है कि सर ये होता क्यों है, क्वेश्चन इज वाई। तो देखिए एक सिंपल सी लॉजिक बताता हूं। अगर मैंने यहां पे ट्रिग्नोमेट्री, यहां पे मान लीजिए ट्रायंगल बनाई, राइट, और ये मेरा एंगल है, मान लीजिए ये एंगल मेरा एक्स है, तो आप नोट करना इसमें फर्स्ट क्वाड्रेंट में ना ये एक्स एक्सिस है ना, एक्स एक्सिस भी वैल्यू पॉजिटिव है, यानी कि बेस पॉजिटिव हो गया, और भैया परपेंडिकुलर भी पॉजिटिव है, तो साइन और यहाँ पे हाइपोटेन्यूज तो हमेशा पॉजिटिव होगा ही होगा। सर हमेशा क्यों होगा, क्योंकि हाइपोटेन्यूज तो निकालता भी ये थे कि बेस स्क्वायर प्लस में परपेंडिकुलर स्क्वायर। तो इसमें अगर मैं कोई भी ट्रिग्नोमेट्री रेशियो ले लूं तो तीनों वो जो, वो जो पॉजिटिव हैं तो इसमें सारे के सारे जो आंसर आएंगे ना वो पॉजिटिव के आएंगे फर्स्ट क्वाड्रेंट में। लेकिन सेकंड में अगर आप ध्यान दो, चलिए सेकंड का एंगल बनाते हैं। सेकंड में अगर मैंने बनाया तो सेकंड में ये ट्रायंगल बनती है, इस ट्रायंगल में एच ये हो गया, यहां पे देखिए ये बेस नेगेटिव हो गया, बेस नेगेटिव हो गया, लेकिन अगर यहां पे परपेंडिकुलर है वो पॉजिटिव है। अब साइन के केस में अगर मैं ले साइन थीटा की बात करूं तो वो परपेंडिकुलर अपॉन बेस होता है, तो perpendicular, sorry perpendicular upon hypotenuse होता है। तो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज का फार्मूला होता है किसका, इसका साइन थीटा का। तो परपेंडिकुलर यानी कि ये पॉजिटिव है और हाइपोटेन्यूज ये भी पॉजिटिव है, तो साइन और कोसेक ही इसमें पॉजिटिव देते हैं। जिसमें जिस ट्रिग्नोमेट्री रेशियो में बेस इन्वॉल्व हो जाता है वो नेगेटिव वैल्यू देगा। बेस इन्वॉल्व किसमें होता है, देखिए आप याद करिए पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले ये था। तो अगर आप बेस इन्वॉल्व है किसमें, कोस थीटा में, बेस इन्वॉल्व है टेन थीटा में। अब यहां आ जाते हैं, इस केस में अगर मैं दूं तो यहां अगर, अ, एंगल बनाएं तो इसमें एंगल अगर बनेगा थोड़ी देर के लिए तो देखिए क्या क्या आता है। इसमें बेस भी नेगेटिव है और परपेंडिकुलर भी नेगेटिव है, तो बेस और परपेंडिकुलर यानी कि बेस और परपेंडिकुलर तो दोनों इसमें आते हैं, नेगेटिव से नेगेटिव खट जाएगा, तो इसमें टेन और कोट है ना वही पॉजिटिव होंगे। और यहां पे ये दो नेगेटिव में से अगर मान लीजिए बेस नेगेटिव है तो देखिए बेस नेगेटिव कोस को नेगेटिव बना देता है, और अगर हाफ परपेंडिकुलर लें तो वो भाई साइन को बना देता है। तो इसमें साइन एक्स और कोस एक्स जो है वो दोनों के दोनों नेगेटिव वैल्यू देंगे।
अगर यहाँ बात करें तो इस केस में बात कर लेते हैं। इस केस में आप देखिए ये जो वैल्यू है ना, ये नेगेटिव है, चलिए बेस पॉजिटिव है, तो अगर जिसमें बेस इंक्लूड होता है, राइट, वो पॉजिटिव हो जाएगा। तो बेस तो भैया कोस में इंक्लूड होता है, क्योंकि हमें पता है कोस थीटा जो है वो बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, और हाइपोटेन्यूज हमेशा पॉजिटिव होता है, तो पॉजिटिव अपॉन पॉजिटिव पॉजिटिव आएगा। जिसमें हाइट इंक्लूड हो जाता है, परपेंडिकुलर है, यानी कि जैसे साइन थीटा, उसका ही वैल्यू नेगेटिव आएगी फोर्थ क्वाड्रेंट में। तो ये मैंने कोशिश करी कि ये होते क्यों हैं, I hope आपको क्लियर हुआ होगा। चलिए अगर क्वाड्रेंट क्लियर होते हैं तो नेक्स्ट पॉइंट ले लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आता है ट्रिग्नोमेट्री टेबल, बहुत ज्यादा यूज होती थी नाइन्थ टेंथ में भी और अभी भी होती है। देखिए हमने अभी आपको याद है बेसिक ट्रिग्नोमेट्री एंगल है जीरो, पाई बाई सिक्स को लिखते हैं थर्टी, और पाई बाई फोर को लिखते हैं फोर्टी फाइव डिग्री, और इसको लिखते हैं सिक्सटी डिग्री, और नाइन, नाइन्टी डिग्री तक तो ट्रिग्नोमेट्री टेबल हमने कर रखी है। अब मैं आपको याद करने का तरीका बताता हूं। ये I am not going to teach you something new, ये टेंथ में भी है। याद करने का तरीका सर हमें भूल गए तो, तो एक तरीका है इस टेबल को लिखने का। काउंटिंग लिख लीजिए, कैसे, zero one two three four, counting लिख लिया। फिर हर नंबर को चार से डिवाइड कर दो, four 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 divide by four, ये तरीका है याद करने का, बिल्कुल कर लिया। और फिर हर एक का स्क्वायर रूट निकालो, ये स्क्वायर रूट निकाला, इसका भी स्क्वायर रूट निकल गया, इसका भी स्क्वायर रूट निकल गया, इसका भी स्क्वायर रूट निकला, और ये भी स्क्वायर रूट आ गया आपका। सर आपने ऐसा क्यों करा? अब देखो आपको वैल्यू बताता हूं, अगर आप ध्यान दो ये तो जीरो ही आया, वन बाई करा तो इसका वन बाई टू आया वैल्यू, भाई वन का स्क्वायर रूट वन, फोर का टू, ये अगर सिंप्लीफाई करते तो टू वन जा टू टू जा, तो ये वन का स्क्वायर रूट वन और रूट टू का स्क्वायर रूट रूट टू आ गया। अगर थ्री का लेंगे स्क्वायर रूट तो थ्री आएगा और फोर का लेंगे तो टू आएगा, फोर बाई फोर वन होता है और वन का स्क्वायर रूट जो वन आ गया। ये तो एक याद करने का तरीका है, सिर्फ साइन का याद कर लीजिए आप। कोस का तो और भी इजी है सर, कैसे इजी है? बिल्कुल रेसिप्रोकल कर दीजिए, 90 का यहाँ पे था ना, इसको यहाँ लिख दीजिए, सेकंड लास्ट को तो भैया सेकंड बना दीजिए, और ये तो देखिए दोनों मिडवे आ रहा है, जो सेकंड था ना इसको सेकंड लास्ट बना दीजिए और जो फर्स्ट था ना उसको लास्ट बना दीजिए। और टेन थीटा आपसे छुपी है ही नहीं, टेन थीटा का याद करने का तरीका था sine theta upon cos theta, तो जीरो अपॉन वन करेंगे ना तो जीरो अपॉन वन तो भैया जीरो आता है। और अगर वन बाई टू और upon root three by two को डिवाइड करोगे, यानी कि one by two divided by root three by two करोगे तो टू से टू कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से वन बाई रूट थ्री आ गया, यानी कि टेन थर्टी डिग्री। ये दोनों वैल्यू सेम है, डिवाइड करोगे तो वन आ जाएगा, इसको डिवाइड करोगे रूट थ्री बाई टू को वन बाई टू को तो टू से टू कैंसिल हो गया, ये थ्री हो जाएगा। वन बाई जीरो है, डेफिनेटली इसको नो डिफाइन कहते हैं। तो मैंने आपको एक ट्रिग्नोमेट्री साइन से ही दोनों याद करा दिए।
बाकी आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। क्यों नहीं जरूरत पड़ेगी भाई? आपको अगर सेक चाहिए तो आप सबको पता है भाई सेक थीटा है, वो वन अपॉन कोस थीटा होता है, उससे आ जाएगा। तो अब आगे बात करते हैं, ये तो था क्लास टेन तक का। नई चीज आ जाती है कि पाई 180 डिग्री पे और थ्री पाई बाई टू होता है 270 डिग्री पे और 360 डिग्री पे। इनकी देखिए ये जो है ना ये जीरो है, ये मैंने लिया था पाई बाई टू, आपको याद होगा, ये पाई है और ये थ्री पाई बाई टू है। अब इन एंगल पे हम पढ़ते हैं और ये जीरो वाला ही अगर करें तो टू पाई आ जाता है। तो देखिए अगर आपने ध्यान दिया साइन जो पाई है ना वो होता है कितना, साइन पाई की वैल्यू होती है जीरो, यानी कि इस एंगल पे अगर हम बात करेंगे साइन की वैल्यू जीरो आएगी। फिर बात करते हैं कि भाई इस, अ, थ्री टू सेवेंटी पे यानी कि यहाँ पे साइन निकालेंगे तो ये माइनस का वन बाई टू आएगा। सर ये माइनस वन बाई टू क्या है, what is a negative angle theory, ये भी मैं आपको बताता हूँ। पहले मैं ये बताता हूँ। और टू पाई जो है ना यानी कि यहाँ पे लेंगे तो टू पाई पे इसकी वैल्यू आ जाएगी अगेन जीरो। चलिए अब कोस की बात करते हैं। देखिए अब ये मैं आपको बताता हूँ भाई कोस की जीरो पे वन एटी पे कितना होता है, तो कोस वन एटी पे जो वैल्यू देता है ना वो देता है माइनस वन, राइट। फिर अगर हम बात करें भाई टू सेवेंटी पे कोस की वैल्यू हो जाती है जीरो। अब बात करते हैं भाई टू पाई पे, ये एक्चुअल में वैल्यू आप याद कर लोगे तो थोड़ा सा जर्नी स्मूथ हो जाएगा, नहीं याद होती है तो इसको डिराइव कर लेंगे, कोई इश्यू नहीं है। फिर टेन की बात करें, टेन पाई पे इसकी वैल्यू होती है जीरो और tan three pi by two पे होती है नोट डिफाइन और टेन टू पाई पे होती है अगेन जीरो। ये आपके लिए नई चीज है, यानी कि ये जितनी मैंने वैल्यू बताई है ये पहली बार हम बच्चों को इलेवेंथ में डिस्कस करते हैं। क्लियर? आपको ट्रिग्नोमेट्री टेबल को याद इसलिए करना पड़ेगा कि इसके क्वेश्चंस जो हैं वो हमारी इस एक्सरसाइज में आए हुए हैं और वो क्वेश्चन आपको एक बार याद हो जाते हैं, मतलब वैल्यू याद हो जाती है तो बड़े स्मूथली हो जाते हैं। चलिए होप सो आपको क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट ले लेता हूं, सबसे इंपॉर्टेंट आ गया, इसमें बहुत ज्यादा यूज होगा, इसको मैं भैया इंपॉर्टेंट मार्क कर देता हूं। देखो ये है क्या, ये कहता है pi by two minus theta यानी कि 90 माइनस थीटा और पाई माइनस थीटा यानी कि 180 माइनस थीटा, ये रिलेशन क्या होते हैं? तो ढंग से सुनना, ये है आपका 90 या पाई बाई टू, क्लियर। और अगर इसमें से माइनस करते हैं, देखिए ये जो रेड लाइन है ना, ये मैं लिख लेता हूं, देखिए sine pi by two minus theta जो है ये आपको क्या है 90 माइनस थीटा कर रहा है, तो 90 माइनस थीटा तो यहीं पे आएगा। ये रेड लाइन इसकी प्रॉपर्टी को चेंज कर देगा, इसको बना देगा कोस थीटा। ये नई चीज है इसमें।
अगर यहाँ पे कोस 90 माइनस थीटा होता तो ये कोस कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, साइन में। आपको ये चीज समझनी पड़ेगी। अच्छा, ये दोनों आपस में इंटर कन्वर्ट होते हैं, राइट। अब बात करते हैं सर what about tan. अगर आपसे कोई कहे कि भाई टेन नाइंटी माइनस थीटा यानी कि pi by two minus theta है, वो हो जाएगा कोट थीटा में। और अगर कोट 90 माइनस थीटा आपसे पूछे जाए तो वो हो जाएगा टेन में। लेकिन ये सारी पॉजिटिव वैल्यू है। क्यों पॉजिटिव है? क्योंकि 90 माइनस थीटा करोगे तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में आएगा और फर्स्ट क्वाड्रेंट में हमारी सारी वैल्यू पॉजिटिव होते हैं। मैं आगे बताऊँगा अदर क्वाड्रेंट में ये कैसे बिहेव करते हैं। तो ये तो था इंटर कन्वर्टर। अच्छा, सेक की अगर बात करें तो देखिए अगर सीकेंट 90 माइनस थीटा हो जाता है तो वो बराबर हो जाएगा कोसेक थीटा के, और अगर कोसेक 90 माइनस थीटा की बात हो जाएगी तो वो बराबर हो जाएगा सेक थीटा के। लेकिन बात ऐसे है कि ये तो है फर्स्ट क्वाड्रेंट में। अगर कोई ये जो, और हमेशा याद रखना ना, ये जो लाइन है ना वर्टिकल वाली, यही आपका साइन को कोस में कन्वर्ट करती है माइनस करने पर। सर फिर दूसरी नहीं करती क्या? ये नहीं करेगी, जो ग्रीन लाइन है ना ये बिल्कुल नहीं करेगी। ग्रीन लाइन का मतलब समझे नहीं सर, ग्रीन लाइन का मतलब है अगर आप जीरो और ये टू पाई है, ये पाई है और जीरो है वो टू पाई है, तो अगर कोई एंगल, देखिए मैं एक नई चीज बता रहा हूं यहां पे, कोई एंगल अगर पाई में से माइनस करते हैं, एग्जाम्पल लेके बताता हूं, साइन पाई माइनस थीटा, तो देखिए साइन तो साइन रहेगा, इसमें कोस में कन्वर्ट नहीं होगा। अब ये देख लो ये थीटा कहां बन रहा है, साइन पाई माइनस थीटा भैया सेकंड क्वाड्रेंट में बन रहा है, सेकंड में साइन पॉजिटिव होता है तो साइन पॉजिटिव हो जाएगा। लेकिन अगर ये कोस होता और पाई माइनस थीटा होता तो देखिए आपको काम कैसे करना है। कोस जो है ना वो रहेगा तो कोस ही, लेकिन ये बताइए पाई माइनस टू करने पे एंगल कहां आएगा भैया, पाई माइनस टू करने पे सेकंड क्वाड्रेंट में आएगा। सेकंड में कोस क्या होता है, सेकंड में अगर कोस देखें तो नेगेटिव होता है, तो यहां पे माइनस कोस थीटा आएगा। तो मैं बताना क्या चाह रहा हूं, मैं बताना ये चाह रहा हूं कि इसमें साइन साइन ही रहता है और कोस कोस ही रहता है, सिर्फ साइन का फर्क पड़ता है, यानी कि साइन चेंज करता है एज पर क्वाड्रेंट। चलिए एक और बताता हूं, अगर कोई आपसे पूछे भैया टेन पाई माइनस थीटा बताइए, तो टेन तो भैया अगर आप नोट करो ये पाई हो गया, इसमें से थीटा माइनस करें सेकंड क्वाड्रेंट में तो रहेगा तो ये टेन थीटा ही, लेकिन सेकंड क्वाड्रेंट में टेन नेगेटिव है तो माइनस आएगा। और अगर कोट की बात करें, कोट पाई माइनस थीटा, तो देखिए कोट डेफिनेटली सेकंड क्वाड्रेंट में तो नेगेटिव ही होता है, तो रहेगा नेगेटिव लेकिन कोट कोट ही रहेगा।
अब बात करते हैं सीकेंट की, तो सीकेंट में देख लीजिए सेक 90 यानी कि 180 माइनस थीटा या पाई माइनस थीटा करेंगे तो ये माइनस का सेक थीटा बनेगा। क्यों बन रहा है? सेकंड क्वाड्रेंट में सेक माइनस होता है। लेकिन इंटरेस्टिंग चीज है कोसेक अगर पाई माइनस थीटा, देखिए यहाँ पे आप ध्यान दीजिए दो ही तो पॉजिटिव होते हैं सेकंड क्वाड्रेंट में, एक साइन और एक उसका रेसिप्रोकल कोसेक, तो कोसेक अगर पाई माइनस थीटा है तो ये प्लस का कोसेक थीटा बनेगा। ये मैं कहना चाहता हूं कि ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन है, जो एक्स एक्सिस वाली लाइन है, ये प्रॉपर्टी को चेंज नहीं होने देती, सिर्फ साइन चेंज होता है, साइन का साइन रहता है, कोस का कोस रहता है। और ये जो वर्टिकल लाइन है ना, ये भैया डिवीजन कर देती है। सर वर्टिकल लाइन में तो दूसरा एंगल ये भी आता है, कई बच्चे कहते हैं सर ये भी आता है थ्री पाई बाई टू, बिल्कुल थ्री पाई बाई टू भी चेंज करता है। एक एग्जाम्पल लेके बताता हूं, देखिए कैसे। अगर कोई आपको कहे sine three pi by two minus में थीटा, तो थ्री पाई बाई टू ये है और माइनस थीटा करोगे तो यहां आएगा, और ये तो थर्ड क्वाड्रेंट है, थर्ड क्वाड्रेंट में साइन क्या होता है, थर्ड क्वाड्रेंट में साइन भैया नेगेटिव होता है, और ये साइन चेंज भी हो जाएगा कोस में, तो माइनस का कोस थीटा हो जाएगा ये। तो एक चीज यहां से ये क्लियर हुई कि भैया ये जो वर्टिकल लाइन है ये चेंज कर रही है साइन को कोस में, और उसके हिसाब से साइन भी चेंज हो रहा है, मतलब सिंबल इसमें प्लस और माइनस भी आ रहा है। अगर मान लीजिए मैं टेन लेता हूं फॉर एग्जांपल, यहां पे मैंने लिखा tan three pi by two minus theta. अब देखिए थ्री पाई बाई टू में से माइनस थीटा करा तो थर्ड क्वाड्रेंट है, और थर्ड में हमें पता भैया टेन पॉजिटिव होता है, तो इस केस में ये पॉजिटिव तो बनेगा लेकिन ये कोट बन जाएगा, कोट थीटा बनेगा और पॉजिटिव बनेगा, क्योंकि टेन थर्ड क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होता है। अगर कोई एंगल पाई बाई टू में से माइनस हो रहा है, थ्री पाई बाई टू में से माइनस हो रहा है और फाइव पाई टू बाई टू में से माइनस हो रहा है, तो उसमें डेफिनेटली वैल्यू चेंज हो गई। अगर आपका कोई भी एंगल पाई में से, टू पाई में से, अच्छा थ्री पाई में से, अगर इसमें से चेंज हो रहा है फोर, तो उसमें वैल्यू चेंज नहीं होगी। साइन का ही आपको ध्यान में रखना है कि प्लस आएगा या माइनस आएगा। मेरा मानना आपको क्लियर हुआ होगा। अब देखिए नेक्स्ट बात करता हूं, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। इसमें आप देख लीजिए सर ये हमेशा माइनस आता है, प्लस नहीं आता, बिल्कुल आता है प्लस। अगर कोई आपको कहे, चलिए मैं लेके लेके बताता हूं कि sine three pi by two plus theta, ये बताओ, तो थ्री पाई बाई टू तो ये है और प्लस थीटा करोगे तो ये फोर्थ में आएगा, फोर्थ में भी ये नेगेटिव होता है साइन, और साइन कोस में कन्वर्ट होगा क्योंकि थ्री पाई बाई टू है, तो यहां पे भी माइनस कोस थीटा बनेगा।
सर अगर यहाँ पाई है, दूसरे कई बच्चे पूछते हैं सर अगर टू पाई आ जाए तो, भाई ये टू, मैंने आपको कहा था कि ये टू पाई और जीरो सेम है, तो sine two pi minus theta की बात करते हैं। चलिए sine two pi, two pi तो ये रहा, टू पाई में से माइनस थीटा कर रहे हैं तो ऑब्वियसली ये फोर्थ क्वाड्रेंट में लाई करेगा, फोर्थ में साइन नेगेटिव होता है तो साइन थीटा ही रहेगा यहाँ पे। लेकिन अगर ये कोस होता और टू पाई माइनस थीटा होता तो देखिए टू पाई में से माइनस कर रहे हैं फोर्थ क्वाड्रेंट और कोस कोस ही रहेगा, लेकिन इस केस में प्लस होगा। अगर सर प्लस हो तो, यानी कि cos two pi plus theta हो तो, तो देखिए टू पाई प्लस थीटा अगर देखा जाए तो, तो अगेन फर्स्ट क्वाड्रेंट में आ गया, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में तो वैसे कोस पॉजिटिव हो जाएगा और कोस कोस ही रहेगा क्योंकि टू पाई में से कर रहे हैं। अगर मैं पाई में से माइनस प्लस कर रहा हूं, टू पाई में से माइनस प्लस कर रहा हूं, तो दोनों में बेसिक प्रॉपर्टी सेम रहेगा, यानी कि कहने का मतलब है साइन साइन रहेगा और सिर्फ सिंबल का ध्यान में रखना है एज पर क्वाड्रेंट कि कौन से क्वाड्रेंट में कौन सा Trigonometric Function पॉजिटिव या नेगेटिव होता है। होप सो आपको ये क्लियर हुआ होगा। चलिए आप लास्ट पॉइंट लेते हैं एक्सरसाइज शुरू करने से पहले। ये बहुत बार यूज होता है। देखिए साइन माइनस एक्स है ना, वो माइनस साइन एक्स होता है। सर क्यों होता है? माइनस एंगल का मतलब है कि हम भैया क्वाड्रेंट एंगल किस तरह से नाप रहे हैं, क्लॉकवाइज नाप रहे हैं। क्लॉकवाइज नाप रहे हैं तो ये कौन सा क्वाड्रेंट है, फोर्थ क्वाड्रेंट है। फोर्थ क्वाड्रेंट में देखा जाए तो साइन नेगेटिव होता है। लेकिन यही चीज अगर कोस माइनस एक्स कोई आपसे पूछे तो ये पॉजिटिव हो जाएगी। सर ये पॉजिटिव क्यों होगी? देखो आप कोस में एक्चुअल में देखा जाए तो ये कोस जो है ना वो फोर्थ क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होता है। अब ये दोनों से आप इजीली निकालोगे। सर कैसे? अगर कोई आपसे टेन माइनस एक्स पूछे तो देखिए माइनस और एक प्लस है, भाई आपको पता है ना टेन एक्स का, देखिए इससे कभी भी गड़बड़ नहीं होगी आपको। टेन एक्स क्या होता है, sine x upon cos x होता है ना, तो ये अगर आपने ध्यान दिया साइन नेगेटिव आएगा कोस पॉजिटिव है तो माइनस टेन एक्स ही रहेगा। लेकिन यहां पे कोट आ जाए तो डेफिनेटली कोट माइनस एक्स करोगे तो भैया अगर वो भी आप नोट करो तो वो भी माइनस का कोस एक्स आएगा, आ, कोट एक्स आएगा। अब बता सीकेंट का, सीकेंट माइनस एक्स अगर करोगे तो सीकेंट माइनस एक्स करने पे ये पॉजिटिव एक्स बन जाएगा, क्योंकि ये फोर्थ क्वाड्रेंट में कोस और भैया सेक इसका रेसिप्रोकल दोनों पॉजिटिव होते हैं। लेकिन अगर मैं अगेन कोसेक की बात करूं तो ये भी माइनस की वैल्यू देगा। ये मैं इस एक्सरसाइज में यूज करूंगा जो नेक्स्ट एक्सरसाइज में शुरू करने वाला हूं। I hope आपको ये क्लियर हुआ हो ये क्या चीज है। चलिए अब एक्सरसाइज क्वेश्चन करते हैं। चलिए हम Exercise 3.2 है ना, इसके क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन ले लेते हैं, ये थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग हमारी डीपन ही होगी इससे। कहते हैं फाइंड द वैल्यूज, वैल्यू निकालनी है अदर फाइव Trigonometry Function जो है ना, one is given, cos x दे रखा है, और सबसे इंपॉर्टेंट पता क्या है, थर्ड क्वाड्रेंट में एक्स थर्ड क्वाड्रेंट का मतलब देखिए ये मैंने आपके लिए ऑलरेडी करी। थर्ड क्वाड्रेंट का मतलब है कि जो x है ना वो यहाँ पे है और यहाँ पे टेन एक्स और कोट एक्स ही पॉजिटिव होते हैं, बाकी सब नेगेटिव होते हैं। तो करेंगे क्या, सबसे पहले तो ये फाइव निकालने हैं ना, कोस एक्स तो दे रखा है तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए ना सेक एक्स लिख देता हूँ। सेक एक्स आप सबको पता है भाई वन बाई कोस एक्स होता है और वन बाई कोस एक्स जो है वो यानी कि इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा तो माइनस टू बाई वन हो गया। ये हो गया मेरा पहला, ये तो दे रखा था। चलिए अब अगर नोट करें ये कोस है तो आपने ध्यान दिया मैंने ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटीज लिखी हुई है यहाँ पे। सर आपने क्यों लिखी है, एक ही पर्पज है कि ये जो कोस है ना इसको मैं अगर इस आइडेंटिटी में पुट कर दूं तो मुझे साइन की वैल्यू मिल सकती है इजीली। तो मैं क्या करने वाला हूं, मैं यहां पे लिखने वाला हूं इस आइडेंटिटी को साइन स्क्वायर एक्स है ना वो हमें पता है वो बराबर होता है वन माइनस में कोस स्क्वायर एक्स के, और कोस एक्स की माइनस वन बाई टू है तो वन माइनस में और ये माइनस वन बाई टू मैंने इसका स्क्वायर करा, इसको जब मैंने सिंप्लीफाई किया तो वन बाई फोर बना, और अगर मैं इसका एलसीएम ले लेता हूं तो एलसीएम आया फोर और फोर माइनस वन करा तो ये थ्री बाई फोर आ गया। देखिए थ्री बाई फोर है ना वो साइन स्क्वायर एक्स की वैल्यू है, और एक्स की वैल्यू अगर मैं निकालूंगा तो ये हो जाएगा, इसका स्क्वायर रूट करना पड़ेगा और प्लस माइनस ऊपर से आएगा, यानी कि अगर आपको मैं सिंपल लैंग्वेज में बताऊं तो ये हो जाएगा प्लस माइनस में रूट थ्री बाई टू। अब बात होती है सर कौन सा लें, माइनस लें या प्लस लें। अब थर्ड क्वाड्रेंट में एक्स लाई करता है, थर्ड में तो अगर आप देखो साइन नेगेटिव होता है तो हमें यहां से एक चीज कंफर्म हुई कि साइन एक्स जो है उसकी वैल्यू मैं नेगेटिव ही लिखूंगा यहाँ पे, तो माइनस थ्री बाई टू है, ये इसका वैल्यू हो गया साइन एक्स का। देखिए साइन का आते ही सबसे अच्छा और क्या लगता है, साइन का आते ही भाई मैं कोसेक्स लिख देता हूं। हमें सबको पता है कोसेक्स, जो कोसेक होता है ना वो वन बाई साइन होता है, तो ये भी नेगेटिव होगा और ये इसका रेसिप्रोकल कर देते हैं। तो अभी तक अगर आप देखो तो मैंने साइन, कोसेक, कोस और सेक आ गया, टेन और कोट बचते हैं। चलिए देखिए हम सब एग्री कर रहे हैं कि जो टेन एक्स होता है ना वो बराबर होता है sine x upon cos x के, ठीक है। साइन एक्स की वैल्यू मेरे पास है ये रही, यानी कि ये कितनी हो जाएगी माइनस थ्री बाई टू और थ्री बाई टू, और इसके नीचे अगर मैं लिख दूं कोस की वैल्यू दे ही रखी है माइनस वन बाई टू, और ये अगर मैं वैल्यू को कट करूं तो देखते हैं कट करने पे कितना आता है, टू से टू कैंसिल हो गया और माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, तो ये रूट थ्री आया। और वैसे भी जो थर्ड क्वाड्रेंट है ना उसमें तो टेन एक्स पॉजिटिव ही होता है, तो मेरा यहाँ से आंसर आ गया टेन एक्स जो है वो रूट थ्री है, पॉजिटिव ही आएगा वैसे भी। और आप सबको पता है भी जो टेन का रेसिप्रोकल होता है ना वो कोट एक्स होता है, यानी कि वन बाई टेन एक्स ही तो होता है वो, तो इस कोट एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी वन बाई रूट थ्री हो जाएगी।
ये मेरा आंसर आया है। अब देखो हमसे पूछा था भाई पांचों ट्रिग्नोमेट्री रेशियो की बात करें तो ये चेक कर लो कि पांचों हुए कि नहीं। तो क्या चेक करते हैं, देखिए वन यहाँ पे मैंने हो गया, टू थ्री फोर फाइव, ये पांचों हो गए। I hope इसमें एक ही रूल आपको ध्यान में रखना कि कौन से क्वाड्रेंट में है, बस वो सिग्नेचर साइन का ही दिक्कत आता है। चलिए नेक्स्ट ले लेते हैं, इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। कहता है भाई साइन एक्स गिवन है और एक्स इसमें सेकंड क्वाड्रेंट में है। सेकंड क्वाड्रेंट का मतलब है एक्स यहाँ पे लाई कर रहा है, ये जो है ना एक्स यहाँ से लेके सेकंड क्वाड्रेंट में है, तो ओबियसली सेकंड में तो साइन और उसका रेसिप्रोकल कोसेक ही पॉजिटिव है, तो बाकी ट्रिग्नोमेट्री रेशियो निकालने हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए साइन का मतलब कोसेक एक्स है ना सबसे पहले क्यों निकालूंगा, तो इसी का रेसिप्रोकल होता है वन बाई साइन एक्स ही तो होता है। तो ये लीजिए थ्री बाई फाइव का करेंगे तो फाइव बाई थ्री आ गया, तो ये तो आ गया मेरा कोसेक एक्स। अब अगर आप नोट करो, अब मैं थोड़ी सी आइडेंटिटी की हेल्प लेता हूं, इस आइडेंटिटी को वापस से यूज करने वाला हूं, इससे कोस निकालने वाला हूं, यानी कि कोस इस आइडेंटिटी से होता है cos square x is equal to one minus में साइन स्क्वायर एक्स, और साइन एक्स की वैल्यू अगर मैं रख देता हूं वो कितनी है थ्री बाई फाइव, तो थ्री बाई फाइव का मैं स्क्वायर कर देता हूं। थ्री बाई फाइव का स्क्वायर अगर आप एग्री कर रहे हो वो नाइन बाई ट्वेंटी फाइव होता है। इसको सिंप्लीफाई करेंगे ट्वेंटी फाइव एलसीएम आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव में से नाइन और अपॉन ट्वेंटी फाइव आया, तो ये हो गया सिक्सटीन बाई ट्वेंटी फाइव। अब देखिए ये sixteen by twenty five cosec square x है, अगर मैं कोस एक्स लूंगा तो स्क्वायर रूट करूंगा कि मैं किसका सिक्सटीन बाई ट्वेंटी फाइव का, और दो वैल्यू आएंगी प्लस और माइनस। भाई सिक्सटीन का तो फोर होता है और ये फाइव, लेकिन हमें कौन सा लेना है, सेकेंड क्वाड्रेंट में जो कोस है ना वो नेगेटिव होता है, राइट। तो एक चीज यहां से मुझे लग गया कि यहां लिख भी सकते हैं कि भाई x lies in second quadrant ना, अगर x second lies in second quadrant इसका मतलब कोस एक्स नेगेटिव होगा, तो नेगेटिव वैल्यू ही मैं यहां पे लूंगा, माइनस फोर बाई फाइव है, ये मेरा आंसर होगा। तो देखिए कोसेक आ गया। अच्छा कोसेक आने के बाद तो बड़ा इजी हो जाता है सेक निकालना, सीधा ही लिख सकता हूं भाई वन बाई कोस होता है ना, तो इसका रेसिप्रोकल कर देते हैं माइनस फाइव बाई फोर कर देता हूं, तो ये और भी आसान हो गया। अब बात करते हैं किसका, टेन का। तो देखिए टेन भी आप एग्री करो तो टेन एक्स का भी सिंपल सा फार्मूला है, हालांकि आइडेंटिटी से भी निकालते हैं कई बच्चे, लेकिन मैं दूसरा तरीका भी, दोनों तरीके ठीक है। तो टेन एक्स होता है एक्चुअल में sine x upon cos x, और साइन एक्स की वैल्यू हमें दे ही रखी है थ्री बाई फाइव। ये थ्री बाई फाइव जो है इसको मैं डिवाइड कर दूं कोस एक्स को, यानी कि माइनस फोर बाई फाइव को, तो अगर आप नोट करें फाइव से तो फाइव कैंसिल हो रहा है, तो यहां से मुझे मिला माइनस का थ्री बाई फोर। और वैसे भी सेकंड क्वाड्रेंट में जो टेन है ना वो नेगेटिव तो होता है, ये तो आ गया टेन। अब कोट एक्स जो है वो हम सबको पता है भैया वन बाई टेन एक्स होता है, तो उसका रेसिप्रोकल कर देंगे और ये हो जाएगा माइनस फोर बाई थ्री।
तो ये तो हो गया कोट एक्स, राइट, और ये वैल्यू होगी हमारी टेन एक्स की, और अगर आप नोट करो ये दो इसकी होगी, यानी कि टोटल फाइव ट्रिग्नोमेट्री रेशियो हमने निकाल लीजिए। चलिए थर्ड क्वेश्चन देख लेते हैं। सारे क्वेश्चन सेम ही हैं, बस थोड़ा थोड़ा डिफरेंट है। देखिए इसमें पहली चीज क्या ध्यान में रखनी है, ये थर्ड क्वाड्रेंट में एक्स, थर्ड क्वाड्रेंट का मतलब है कि एक्स यहां पे लाई करेगा। अगर एक्स यहां लाई कर रहा है तो टेन एक्स और कोट एक्स ही पॉजिटिव होंगे, बाकी नेगेटिव होंगे। तो देखिए कोट एक्स तो ऑलरेडी पॉजिटिव दे रखा है, कोट एक्स है तो सबसे पहले तो मैंने टेन एक्स निकाला क्योंकि ये होता है वन बाई कोट एक्स, और ये आंसर आ जाएगा फोर बाई थ्री। तो ये तो पहला ही हो गया, I hope clear हो गया आपको। अब नेक्स्ट ले लेते हैं। अब देखिए आइडेंटिटी इस केस में ना, अगर मैं ये वाला ले लेता हूं तो मेरे को यहां से सीकेंट मिल जाएगा, सेक मिल जाएगा। तो मैं यहां पे लिखने वाला हूं कि क्या यूज करने वाला हूं, सीकेंट स्क्वायर एक्स है ना, वो बराबर होता है वन प्लस में टेन स्क्वायर एक्स के, और टेन एक्स की वैल्यू मैंने रखी वन प्लस में फोर बाई थ्री, इसका स्क्वायर करेंगे और फोर बाई थ्री का स्क्वायर होता है वन प्लस में सिक्सटीन बाई नाइन, और अगर एलसीएम नाइन ले लिया आपने तो नाइन एलसीएम आ गया, तो नाइन प्लस सिक्सटीन जो है वो होता है ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव बाई नाइन आया, लेकिन ये सीकेंट स्क्वायर एक्स है। और अगर मैं सेक एक्स की वैल्यू रखूंगा तो इसका स्क्वायर रूट निकालूंगा, तो ट्वेंटी फाइव बाई नाइन और ये आ जाएगा प्लस माइनस में फाइव बाई थ्री। लेकिन देखिए पहले तो ये बताइए क्या इसमें सीकेंट की वैल्यू क्या होगी, ओबियसली नेगेटिव होगी। तो यहाँ पे जो सेक एक्स है ना वो मुझे माइनस का फाइव बाई थ्री है, ये वैल्यू आ गई। और सेक निकलने के बाद बड़ा आसान हो जाता है, कैसे, इससे मैं कोस निकालूंगा, कोस एक्स जो हो जाता है वो उसका रेसिप्रोकल हो जाएगा, तो माइनस थ्री बाई फाइव हो जाएगा। तो लीजिए इसे दो ये यानी कि तीन ट्रिग्नोमेट्री रेशियो हमारे आगे बचा क्या, साइन और कोसेक। तो अगर हमारा कोस होता है ना तो हमारे लिए साइन जो है वो बड़ा आसानी से निकल जाता है। कैसे बताता हूँ भाई, साइन एक्स जो है, आ, साइन इस आइडेंटिटी का यूज करें, साइन स्क्वायर एक्स जो है वो बराबर होता है वन प्लस में वन माइनस का, आ, ये मैं लिख देता हूँ, ये साइन बहुत मैटर करते हैं। इस आइडेंटिटी में अगर साइन निकालना है तो कोस को यहाँ ट्रांसपोज करूंगा तो वन माइनस में कोस स्क्वायर एक्स बचेगा, तो वन माइनस में और कोस का स्क्वायर करूंगा तो यहां से बन जाएगा नाइन अपॉन ट्वेंटी फाइव, और इसको सिंप्लीफाई करता हूं, ट्वेंटी फाइव वहां जाएगा, ट्वेंटी फाइव में से नाइन माइनस कर दूंगा तो सिक्सटीन बाई ट्वेंटी फाइव बचा। ये साइन स्क्वायर एक्स है और साइन एक्स अगर होगा तो ये इसका स्क्वायर रूट हो जाएगा, तो साइन एक्स का अगर हो जाएगा तो ये हो जाएगा प्लस माइनस में फोर बाई फाइव। लेकिन आपसे अगेन एक्स लाइज करता है थर्ड क्वाड्रेंट में, थर्ड क्वाड्रेंट में साइन एक्स नेगेटिव होता है तो माइनस का फोर बाई फाइव आएगा। और एक बार साइन एक्स आ गया तो इसका रेसिप्रोकल ले लेंगे तो हमें कोसेक्स एक्स मिल जाएगा और कोसेक्स एक्स हो जाएगा माइनस में फाइव बाई फोर।
ये आपको I hope clear हुआ होगा। क्वेश्चन नंबर थ्री, चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री के बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर को। वेल, सेम चीज है, हल्का सा जो चेंज आया ना वो ये है कि इसमें सेक एक्स आ गया और ये फोर्थ क्वाड्रेंट में, तो ये क्वाड्रेंट फोर्थ में ना सेक, इसमें अगर मैं कोस और सेक ही पॉजिटिव होते हैं तो सबसे पहले तो कोस ही निकाल लेते हैं, इसका रेसिप्रोकल फाइव बाई थर्टीन जो है ना वो कोस की वैल्यू आ गई। चलिए ये अगर करेक्ट हो गया। अब बात करते हैं इस कोस और सेक हो गया, कोस से साइन निकाल लेते हैं, तो साइन स्क्वायर जो एक्स है वो बराबर होता है वन माइनस में कोस स्क्वायर एक्स। कहाँ से, बार बार मैं कह रहा हूँ इस आइडेंटिटी को यूज कर रहा हूं मैं। फाइव बाई थर्टीन है यानी कि फाइव का स्क्वायर हो गया ट्वेंटी फाइव और थर्टीन का हो गया वन सिक्सटी नाइन। इसको सिंप्लीफाई किया, वन सिक्सटी नाइन है उसका मैंने एलसीएम ले लिया, तो वन सिक्सटी नाइन में से मैंने ट्वेंटी फाइव माइनस किया तो वन फोर्टी फोर बचा, तो वन फोर्टी फोर है वो वन सिक्सटी नाइन के बराबर है। लेकिन मुझे तो साइन एक्स चाहिए तो इसका स्क्वायर रूट करना पड़ेगा। स्क्वायर रूट किया तो ये आ गया twelve by thirteen, plus minus आया। अब ये बताओ फोर्थ क्वाड्रेंट में क्या होता है साइन की वैल्यू? फोर्थ क्वाड्रेंट में एक्चुअल में नेगेटिव होता है, तो यहां पे मैं लिख देता हूं, I think easy रहेगा समझाना। तो ये साइन एक्स जो है ना यहां पे माइनस का ट्वेल्व बाई थर्टीन आएगा। सर माइनस आपने क्यों लिया? क्योंकि साइन एक्स फोर्थ क्वाड्रेंट में नेगेटिव ही होता है। अच्छा, अब साइन का अगर आगे वैल्यू आ गई है तो मेरा मानना है कोस का कोसेक निकाल लेते हैं हाथों हाथ। कोसेक जो है वो साइन का रेसिप्रोकल होता है तो माइनस थर्टीन बाई ट्वेल्व ले लेते हैं। तो लीजिए ये भी आपको समझ में आया होगा। अब टोटल में से टेन बचा है तो टेन का निकाल लेते हैं। टेन एक्स अगर आप एग्री कर रहे हो तो साइन अपॉन कोस होता है, और साइन की वैल्यू मैंने अभी निकाली है यानी कि माइनस ट्वेल्व बाई थर्टीन, और अगर कोस की वैल्यू देखो तो ये रही यानी कि फाइव बाई थर्टीन, और ये थर्टीन से थर्टीन अगर मैं सिंप्लीफाई करने के लिए स्ट्राइक ऑफ कर देता हूं तो माइनस ट्वेल्व बाई फाइव बची, ये टेन आ गया। कोट की बात करें तो रेसिप्रोकल होता है तो कोट एक्स हो जाएगा माइनस फाइव बाई ट्वेल्व। तो चार पांचों ट्रिग्नोमेट्री रेशियो आ गया हमारे, यानी कि कोट भी आ गया हमारा और ये टेन की वैल्यू भी आ गई हमारी और साइन और कोसेक की भी वैल्यू आ गई। तो मेरा मानना है ये भी आपको क्लियर हुआ होगा। चलिए क्वेश्चन फाइव की बात करते हैं। वेल, सेम चीज है, इसमें सेकंड क्वाड्रेंट आया इस बार, ये सेकंड क्वाड्रेंट है। हमसे कह रहा है कि भाई ये टेन एक्स गिवन है, तो सेकंड में तो टेन वैसे नेगेटिव है, इसने भी नेगेटिव ही दे रखा है, तो टेन का रेसिप्रोकल लें तो कोट एक्स सबसे पहले निकालते हैं minus twelve by five. Clear, ये तो इसका रेसिप्रोकल हो गया। अब को, कोशिश करते हैं, देखिए टेन अगर दे रखा है तो इस आइडेंटिटी से मैं सीकेंट निकाल देता हूं।
मैं कोट से भी ये निकाल सकता था, दोनों भी करेक्ट है, चलिए इससे निकालते हैं। तो सीकेंट स्क्वायर जो एक्स है वो बराबर होता है वन प्लस में टेन स्क्वायर एक्स, और यहाँ पे मैंने इसका स्क्वायर करूंगा तो फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव होता है और इसका स्क्वायर होता है वन फोर्टी फोर, किसका, ट्वेल्व का। तो अब वैल्यू आ गई यहाँ पे वन फोर्टी फोर प्लस में ट्वेंटी फाइव और नीचे है वन फोर्टी फोर, तो ये हो गया one sixty nine upon one forty four. अब देखिए अगर ये सीकेंट एक्स निकालना चाहते हो तो आपको इसका स्क्वायर रूट लेना पड़ेगा जो होता है प्लस माइनस थर्टीन बाई, अगर आप नोट करोगे तो ट्वेल्व होगा। अब सेकंड क्वाड्रेंट में अगर आप नोट करो तो सेकंड क्वाड्रेंट में अगर ध्यान दिया होगा तो भैया तो साइन और कोसेक को छोड़ के नेगेटिव होते हैं, तो यहाँ पे सेक एक्स जो है वो नेगेटिव थर्टीन बाई ट्वेल्व आएगा। ये मेरा मानना आपको क्लियर हुआ होगा। अच्छा अब बात करते हैं कि भाई नेक्स्ट जो ये चीज है इस, इससे कोस निकाल लेते हैं। कोस ओबियसली इसका रेसिप्रोकल होता है और वो भी माइनस ट्वेल्व बाई थर्टीन हो जाएगा क्योंकि कोस भी तो सेकंड क्वाड्रेंट में नेगेटिव होता है। अच्छा साइन अगर हम निकालें तो आप साइन ले लेते हैं। साइन का एक और भी तरीका है कि आप एग्री करोगे कि साइन एक्स जो है ना वो बराबर होगा टेन एक्स और multiply by cos x x. तो टेन एक्स की वैल्यू ये दे रखी है यानी कि माइनस फाइव बाई ट्वेल्व और कोस एक्स एक्स की value minus twelve by thirteen और ये ट्वेल्व से ट्वेल्व कैंसिल हो गया। तो अगर आप देखो फाइव बाई थर्टीन जो है ना, और वैसे भी साइन जो है वो सेकंड क्वाड्रेंट में पॉजिटिव ही होता है। ये तो मैंने निकाला साइन की वैल्यू, और साइन का अगर रेसिप्रोकल कर देते हैं कोस एक्स एक्स तो ये हो जाएगा थर्टीन बाई फाइव। ये आपने समझ में आया होगा, क्लियर। तो देखिए एक चीज मैं बताता हूं, ये जो है ना जनरली बच्चे लिख देते हैं बट करेक्ट वे बताता हूं। करेक्ट वे क्या है कि एक्स स्क्वायर अगर फोर है ना तो एक्स की वैल्यू प्लस माइनस टू लिख सकता हूं, ये है बिल्कुल करेक्ट। लेकिन एक रोंग जो मिसकंसेप्शन मैं यहां पे शायद मेरे को लग रहा है बच्चे गलत ना पकड़ ले, अगर ये तो है करेक्ट सर फिर इनकरेक्ट क्या है, लेकिन ये ध्यान में रखिए रूट फोर है ना वो प्लस माइनस टू लिखना गलत हो जाएगा। मैं बार बार ये कह रहा था, मुझे अभी याद आया कि गलती ना हो। तो आप सीधा अगर ये करते कि भाई ये सीकेंट स्क्वायर एक्स है और सीकेंट स्क्वायर एक्स इसके बराबर है, तो सीकेंट एक्स जो है वो अगर आप लेते तो प्लस माइनस सीधा आ जाता सीकेंट, यानी कि इसको यहां पे मैं डायरेक्ट भी लिख सकता था, मुझे स्क्वायर रूट लगाने की जरूरत नहीं होती। चलिए आपको ये समझ में आया होगा। क्वेश्चन सिक्स की बात करते हैं। चलिए क्वेश्चन सिक्स कर लेते हैं। देखिए हमें निकालना है find the value of sine seven hundred sixty five. काफी बड़ा एंगल है। इसमें दो चीजें आपको पता होनी चाहिए। पहली क्या कि मैं ना अगर एक राउंड लगाता हूं तो I hope agree with me कि भाई ये राउंड जो है वो 360 डिग्री का होता है, ठीक है। और 360 डिग्री की लाइन और अगर आप ध्यान दो जीरो डिग्री की लाइन दोनों सेम है। तो मैं आपको समझाने के लिए इतना ले लेता हूं कि 360 और जीरो बराबर है, क्योंकि वो आगे बढ़ जाता है फिर ये।
तो करने क्या वाला हूँ, अगर मान लीजिए एक एंगल यहाँ आता है और ये एंगल है 45 डिग्री का थोड़ी देर के लिए फर्स्ट क्वाड्रेंट में, तो 45 डिग्री का है तो 45 डिग्री का एंगल की जो वैल्यू आएगी ना और 360 प्लस में 45 की जो आएगी वो सेम आएगी। सर सेम क्यों आएगी? क्योंकि मैंने कहा ना भाई 360 डिग्री की जो लाइन है और 0 डिग्री की लाइन सेम है, तो फॉर द टाइम बीइंग 360 को मैं 0 ले लेता हूं तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि क्यों सेम आएगी। करना क्या है मैं आपको बताता हूं। पहले इस एंगल का ब्रेकअप करूंगा और ये पता करूंगा कि कितने कंप्लीट रिवोल्यूशन कर रहा है ये, रोटेशन कितने हो रहे हैं। देखो आप सिंपल यहां से एक वाला कितना हो गया 360 हो गया, फिर अगर मैं वापस से करूं 360 का दो चक्कर करूं तो 720 हो जाएगा, और तीन करूं, अब आगे कह रहे हैं सेवन, ये जो एंगल है ना ये 720 से बड़ा है, तो इस एंगल को मैं अगर ऐसा लिख दूं, शायद कोई आप भी एग्री करोगे, इसको मैं 720 प्लस में 65 लिख देता हूं, भाई कोई फर्क नहीं बात है। अब ये 720 भाई मुझे पता लगा एक्चुअल में ये तो टू टाइम्स थ्री सिक्सटी होता है, यानी कि अगर मैं 720 की जगह पे लिखता हूँ टू टाइम थ्री सिक्सटी और प्लस में 45 डिग्री, तो ये एक चीज मेरी पकड़ में आई। वो क्या चीज पकड़ में आई कि पहले तो ये पता कर देते हैं क्वाड्रेंट कौन सा बन रहा है। भाई 360 का दो चक्कर का मतलब है कि ये तो है पहला चक्कर और ये है दूसरा चक्कर, यानी कि दो चक्कर यहां हो गए, प्लस 45 का मतलब है ये वाला एंगल, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में है। फर्स्ट क्वाड्रेंट में साइन जो है वो पॉजिटिव आता है, तो एक चीज कंफर्म होगी कि मुझे पॉजिटिव वैल्यू मिलेगी। अब मैंने दूसरी क्या बताई है कि भाई मैं 360 लिखूं या जीरो लिखूं, बात एक है। सर क्यों एक बात है? क्योंकि आप ध्यान दो तो ये जीरो डिग्री पे तो आ जाता है, भाई ये जीरो डिग्री है, तो समझने के लिए मैं दोनों को सेम ले रहा हूं। तो ये पूरा जो चीज है ना इसको मैं जीरो ले लूं, अगर मैं इसको जीरो ले लूं समझाने के लिए तो जीरो प्लस फोर्टी फाइव कितना हो गया, साइन फोर्टी फाइव हो गया। और साइन फोर्टी फाइव जो है आप एग्री कर रहे होगे भैया वन बाई रूट टू होता है, तो इसका वैल्यू आ गई वन बाई रूट टू। और पॉजिटिव क्यों आई? क्योंकि ये हमें पता है कि साइन 45 है वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में, और फर्स्ट क्वाड्रेंट में तो साइन की ऑल ही पॉजिटिव होते हैं साइन तो क्या, तो ये इसका आंसर आ गया 765 का। इसमें जो ध्यान रखने वाली बात है वो ये है कि आपको ये पता पर करना है कि 360 का मल्टीपल कितना है। चलिए और समझाता हूं, अगले क्वेश्चन में और क्लियर होगा आपको। क्वेश्चन नंबर सेवन देख लीजिए। देखिए सेवंथ क्या है, सेवंथ क्वेश्चन है कि भाई फाइंड द वैल्यू, ये cosec minus one thousand four hundred ten है। इसमें एक नई चीज और यूज होगी। सर क्या यूज होगी? देखिए अगर आपको ध्यान रखना पड़ेगा साइन माइनस एक्स है ना, वो एक्चुअल में माइनस का साइन एक्स होता है।
आई होप थोड़ा बहुत टेंथ का आपको याद होगा। और कोस अगर होता ना तो एक्चुअल में वो वैल्यू पॉजिटिव होती। सर ये क्यों होती है, ये ऑलरेडी हमने ना प्रीवियस क्लास में डिस्कस भी कर लिया था। अब करना क्या है वो बताता हूं आपको। सर ये कोसेक है, ये तो साइन कोस नहीं है, तो डेफिनेटली साइन जो है वो उसका रेसिप्रोकली कोसेक है। तो मैं इस कंसेप्ट को यूज करके एक चीज पहले निकालता हूं, ये साइन बाहर आ जाए, मतलब बाहर तो नहीं, ये आंसर जो आएगा ना इसका, ये कोसेक 1410 आएगा। क्लियर? अब बात करते हैं 1410 किसके नजदीक है। देखिए मैंने 360 की टेबल लिखी है, 361 जा, 362 जा, 363 जा। आप ध्यान से देखो 364 जा है ना, वो इतना होता है। क्लियर हुआ? तो अगर आपने नोट करा तो इसमें 1410 को देखिए मैं कैसे लिख रहा हूं, इसको मैं लिख सकता हूं क्या, क्योंकि ये इसके क्लोज में है, इसके क्लोज में है, तो मैं लिख सकता हूं 1440 माइनस में अगर मैं 30 कर देता हूं तो ये 1410 ही आता है। अब अगर ये 1410 है, अब देखो ये किसका आया, 360 को 4 से मल्टीप्लाई करने पे आया। तो मैं नेक्स्ट चीज क्या करने वाला हूं, ये 1404 है ना, ये देखा जाए तो 4 टाइम्स है ना, इसको मैं लिख सकता हूं 4 टाइम 360 डिग्री और इसमें से मैंने 30 माइनस करा है। अब आप एक चीज बताना कि ये मेरा 360 डिग्री का एंगल है और 0 डिग्री का भी है, दोनों का सेम ही है। अब इसमें ये इस पूरे को अगर मैं देखो एक सिंपल सा आपको तरीका बताता हूं, इस पूरे को मैं जीरो काउंट कर लूं, अब जीरो काउंट कर लूंगा, जीरो में से माइनस थर्टी कर रहा हूं, ये जीरो में से अगर इस तरह से माइनस थर्टी यानी कि क्लॉकवाइज एंगल होगा तो वो कौन से क्वाड्रेंट में आएगा, फोर्थ क्वाड्रेंट में आएगा। तो फोर्थ क्वाड्रेंट में आएगा तो एक चीज देखिए, इसको मैं बाहर रखता हूं ये वाला साइन, मेरे पास ये बचा कोसेक माइनस का थर्टी, ठीक है, और कोसेक माइनस थर्टी थोड़ी देर पहले मैंने बात बताई थी, ये बन जाएगा, अगर आप एग्री कर रहे हो तो माइनस कोसेक थर्टी बन जाएगा। और माइनस कोसेक थर्टी जो है वो अगर मैं देखा जाए तो भैया कोसेक का thirty degree one by sine thirty का यानी कि रेसिप्रोकल होगा, साइन थर्टी है वन बाई टू, इसका रेसिप्रोकल तो टू बाई वन हो जाएगा। तो इसको सिंप्लीफाई कर दें तो यहां से मुझे टू बाई वन मिला और ब्रैकेट खोलेगा तो ये आंसर टू आ गया, यानी कि cosec minus one four one zero की वैल्यू टू आ गई। इसमें जो दिमाग लगाने वाली चीज है वो एक ये है कि साइन का आपको ध्यान में रखना है। पहले मैंने इसका यूज करा तो ये साइन बाहर आ गया, फिर मैंने इसकी वैल्यू निकाली तो इसकी वैल्यू भी माइनस टू आई। अब एक टू माइनस बाहर है एक अंदर है, तो फाइनली मेरा जो आंसर है वो प्लस का टू आएगा। होप सो आपको क्लियर हुआ होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर एट की बात कर लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की।
अब देखिए इसमें डिग्री नहीं है, इसमें रेडियन आ गया। चलिए कोई बात नहीं, सिंपल है, ये भी समझाता हूं। पहला जो काम है ना वो ये है कि ये 19 बाई थ्री है ना, इस 19 बाई थ्री को आपको डिवाइड करना आता है। पहले 3 से डिवाइड करता हूं, थ्री सिक्स या एटीन, वन बचा, तो इस 19 बाई थ्री को मैं लिख सकता हूं 6 आ पूरा पूरा क्वोशंट है, रिमाइंडर 1 है, इसको ऐसे लिख सकता हूं। एग्री कर रहे हो सर? इसका मतलब फिर क्या आप करना क्या चाह रहे हो? मैं ये करना चाह रहा हूं कि 19 बाई थ्री पाई को आप देखिए, अब मैं पाई लगा दी, यहां पाई लगा दिया तो मैं इसको भी पाई लगा रहा हूं। आप पहली चीज इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं सिक्स पाई प्लस मैं पाई बाई थ्री। अब इसको सिंप्लीफाई करोगे ना तो six pi plus pi by three देखा जाए तो यही बनता है। देखिए मिक्स फ्रैक्शन की एक बात बताता हूँ, सिक्स वन बाई थ्री आपको कोई कहे तो एक्चुअल में ये six plus one by three होता है। एक बच्चा मेरी क्लास में कह रहा था सर ये तो six into one by three होता है, नहीं ये नहीं होता, बिल्कुल गलत है ये बात। इसका मीनिंग होता है सिक्स तो होल और वन बाई थ्री उसमें ऐड करा है पार्ट। तो मैं करने क्या वाला हूं, मैं इसको पहली चीज मेरे दिमाग में ये आ गई कि इस तरह से इस एंगल को ब्रेक करने वाला हूं, यानी कि ये जो एंगल है ना इसको मैं ब्रेक करने वाला हूं सिक्स पाई प्लस में पाई बाई थ्री, और अगर आप सिंप्लीफाई करोगे तो ये नाइनटीन पाई बाई थ्री आता है, आप करके देख लीजिए। अब आप वापिस आ जाते हैं, देखिए ये जो है ना जीरो डिग्री और टू पाई एक ही बात है, तो ये एक चक्कर है वो पूरा टू पाई के बराबर होता है। तो ये सिक्स पाई है ना, अगर आप देखा जाए तो थ्री टाइम्स टू पाई है। और मैं पिछले क्वेश्चन में भी बार बार कह रहा था कि भाई ये जो टू पाई है देखा जाए तो ये जीरो है, समझने के हिसाब से आप ये समझ लीजिए। अगर ये जीरो है तो मैं जीरो में अगर कुछ भी ऐड करता हूं तो ये मेरा जीरो यानी कि zero plus pi by three करूंगा तो ये पाई बाई थ्री आया। और पाई बाई थ्री अगर आप देखो तो ऑब्वियसली आप एग्री करोगे तो सिक्सटी डिग्री के बराबर ही होता है। तो पाई बाई यानी कि टेन पाई बाई थ्री जो है वो बराबर हो जाएगा रूट थ्री के। तो ये मेरा आंसर आ गया रूट थ्री। तो इसकी वैल्यू ये आ गई टेन नाइनटीन पाई बाई थ्री। अब कई बच्चे कहते हैं सर आपने यहाँ प्लस करा तो क्या मैं माइनस करता तो भी आ जाता? आंसर तो बिल्कुल आता, लेकिन ये ज्यादा इजी है। जो ज्यादा इजी होता है हम फालतू के स्टेप्स क्यों बढ़ाएं? तो ये आपको समझ में आया होगा। अगर ये आपको समझ में आ गया, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है वो ये रहा आपकी स्क्रीन पे। देखो कंसेप्ट यूज कर रहा हूं वही कंसेप्ट कि भाई अगर साइन के यहां पे माइनस है तो ये माइनस साइन एक्स होता है। सर क्यों होता है ये डेफिनेटली मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं। तो सबसे पहला काम तो बिना टाइम वेस्ट किए माइनस बाहर आ गया और ये बना इलेवन पाई बाई थ्री। अब पहला काम है इस इलेवन को मैं डिवाइड करूंगा थ्री से, तो ये बना थ्री थ्री जा नाइन और टू बचा, तो इलेवन बाई थ्री जो है वो थ्री तो क्वोशेंट बना, ठीक है, टू रिमाइंडर बना और ये थ्री बना, थ्री थ्री जा नाइन टू बाई। लेकिन अगर आप नोट करो, देखिए एक बात है, भाई आप टू पाई जो है ना, या तो टू पाई बन, या यहाँ इवन नंबर होता तो मेरे लिए इजी हो जाता, टू पाई होता, फोर पाई होता तो वो इजी होता। सर क्यों इजी होता? क्योंकि टू पाई का मतलब है एक कंप्लीट राउंड, ये तो थ्री पाई बन जा रहा है। तो दो तरीके हैं, ये देखिए एक तरीका क्या है, पहले इसको मैं सी कर रहा हूं, ये थ्री ठीक से लिखता हूं। ये एक तरीका ये है कि ये इलेवन पाई बाई थ्री है ना, इसको मैं अगर थ्री पाई ना ला के फोर पाई ले लूं तो बात बोलो सर आप कैसे फोर पाई लेना चाह रहे हो, मैं समझा देता हूं। मैं इसको यहां लिख के बताता हूं, इलेवन पाई बाई थ्री को मैं थ्री से नेक्स्ट फोर ले लेता हूं। कैसे लोगे सर आप? मैं लिख लेता हूं फोर पाई माइनस में पाई बाई थ्री, ये लिया मैंने। सर आप बोलो यहां तो थ्री आया था फिर फोर क्यों लिया? एक्चुअल में मुझे two pi four pi six five का मल्टीपल इसलिए लेना था क्योंकि टू पाई ही जीरो के बराबर मैं ले रहा हूं, तो मैंने फोर पाई लिया, टू से आगे फोर, फोर पाई लेने से मैंने देखा भी आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो पाई बाई, ये पहला स्टेप तो आपको ये कॉम्बिनेशन ढूंढना है, ढूंढ लिया। अब मैं इसको सब यहां पे यानी कि इस एंगल की जगह पे क्या लिखने वाला हूं, फोर पाई माइनस में पाई बाई थ्री। और फोर पाई अगर आप नोट करो तो वो देखा जाए तो ये तो टू पाई और ये घूम के आता है, ये फोर पाई बना, तो ये तो जीरो के बराबर ही बना फोर पाई भी। तो और माइनस कर रहा है तो माइनस फोर्थ क्वाड्रेंट में आएगा, तो इसको अगर मैं जीरो काउंट कर लूं थोड़ी देर के लिए तो और ये अगर बन जाएगा मेरा, ब्रैकेट लिख लेता हूं sine minus pi by three, और ये माइनस बाहर आ जाएगा, तो ये बाहर नेगेटिव क्यों आ जाएगा, क्योंकि साइन है भाई फोर्थ क्वाड्रेंट, भाई अगर फोर पाई में से माइनस कर रहे हो तो फोर्थ क्वाड्रेंट में तो बन रहे हैं, फोर्थ में तो साइन वैसे नेगेटिव होता है, तो ये साइन पाई बाई थ्री बना। साइन पाई बाई थ्री जो है अगर आप एग्री कर रहे हो तो वो तो सिक्सटी डिग्री होता है, तो साइन सिक्सटी डिग्री होता है रूट थ्री बाई टू। तो यहां पे इसकी जगह पे मैं लिखने वाला हूं माइनस और रूट थ्री बाई टू। अब ब्रैकेट खोलते हैं, माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा, तो रूट थ्री बाई टू है वो प्लस का है, वो इसका आंसर आएगा। ये मेरा मानना आपको क्लियर हुआ होगा कि प्लस क्यों हुआ। अब बात होती है सर ये बताओ आपने ये लिया और अगर ये ना लेके थ्री पाई से लेते तो, तो अगर एक बच्चा कह रहा है सर इसको ऐसे भी तो लिखते हैं, थ्री पाई ये ले लिया और यहाँ पे आपको चाहिए टू पाई, यानी कि मैं अगर करूं टू पाई बाई थ्री ले लिया थोड़ी देर के लिए, ये भी तो पॉसिबल है, थ्री थ्री जा नाइन, नाइन और टू को करा तो इलेवन पाई बाई थ्री। तो सर ये गल, ये थोड़ा सा लेंथी हो जाएगा, फालतू के स्टेप्स आ जाएंगे। सर हो तो सकता है आंसर, बिल्कुल हो सकता है, ये भी आंसर वही देगा और ये भी, लेकिन ये इजी है। तो मेरी सजेशन क्या है, हम इजी वाले को फॉलो करें, अननेसेसरी स्टेप्स बढ़ाने की कोई जरूरत ही नहीं है। और खासकर ध्यान क्या रखना है, आप मल्टीपल रखो, टू का मल्टीपल रखो, फोर का रखो, सिक्स का रखो, थ्री पाई में आपके स्टेप्स बढ़ जाएंगे।
अब बात करता हूं क्वेश्चन नंबर टेन की। देखिए टेंथ क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, पहली चीज तो ये बताओ, ये कोट है ना, तो अगर आपको वो फार्मूला याद नहीं है तो टेन माइनस एक्स है ना, वो बराबर होता है माइनस टेन एक्स के, क्योंकि साइन तो भाई टेन में साइन भी तो आता है, तो साइन भी खुद माइनस का x, sine minus x minus sine x के बराबर होता है। तो पहला तो ये मुझे समझ में आया है कि यहाँ बाहर माइनस आएगा, ये अंदर बना फिफ्टीन पाई बाई फोर। फिर दूसरा क्या करूंगा मैं, इस फिफ्टीन को मैंने फोर से डिवाइड करा, फिफ्टीन से करा तो देखिए ये भी फोर थ्री जा जा रहा है, फोर थ्री जा ट्वेल्व और ये थ्री बचा, तो फिफ्टीन जो है फोर है, इसको मैं ऐसे लिखूं कि थ्री तो पूरा पूरा और यानी कि फोर से डिवाइड करा है, ये इस तरह का बना। लेकिन अगेन मैं इसको चेंज करने वाला हूं, मेरी क्या कोशिश है कि यहां पे या तो टू आ जाए या फोर आ जाए या सिक्स आ जाए। तो इसी ये जो फिफ्टीन पाई या फिफ्टीन पाई बाई फोर है, इसको मैं फोर पाई के उसमें कॉन्टेक्स्ट में लेता हूं, यानी कि फोर पाई माइनस में पाई बाई फोर, और इसको सिंप्लीफाई करोगे तो यही बनता है। सर ये आप कैसे निकाल रहे हो, ये मैं ट्रायल करके देख लेता हूं, और आप मान इसको एलसीएम लोगे तो फोर पाई में से सिक्सटीन में से एक चला गया तो फिफ्टीन बनेगा। तो मेरा अगला स्टेप जो बना वो बना कोट, और इस एंगल की जगह पे लिख रहा हूं मैं फोर पाई माइनस में पाई बाई फोर, और आप सबको पता है कि फोर पाई है, देखो ये तो टू पाई हुआ, ये थ्री यानी कि फोर पाई हो गया, दो चक्कर कट गए, तो और माइनस फोर कर रहा है तो माइनस फोर कर रहा है का मतलब फोर्थ क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है ये, तो फोर्थ क्वाड्रेंट में देखा जाए तो वैसे भी कोट नेगेटिव हो जाता है। तो यहां से और इसकी जगह पे अगर मैं थोड़ी देर के लिए जीरो भी समझ लूं, तो तरीका है ये तो समझने का, ये अगर मैं कोट लिख लूं तो ये माइनस पाई बाई फोर बना, और माइनस पाई बाई फोर है यानी कि एक नेगेटिव बाहर है, एक यहां पे नेगेटिव आ जाएगा पाई बाई फोर, और पाई बाई फोर अगर देखा जाए तो टेन का रिवर्स है, भाई पाई बाई फोर अगर फोर्टी फाइव भी तो होता है, तो 45 डिग्री है तो टेन फोर्टी फाइव अगर आप देखो तो वन होता है, तो कोट भी वन होगा। तो यहां से मुझे मिल गया माइनस वन, और माइनस इसका ब्रैकेट खोलोगे तो डेफिनेटली आंसर आ जाएगा प्लस का वन। तो अगर आपका आंसर प्लस वन आता है या सीधा वन लिख देते हो, then this is correct answer, तो one is a right answer. Hope so आपको क्लियर हुआ होगा। With this your tenth question is over, और thank you very much. Next exercise next video में कर लेते हैं।